नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Parva Tyohar Totke. मीन राशि वालों, राहु का राशि परिवर्तन होने जा रहा है। राहु अभी तक मेष राशि में देवगुरु बृहस्पति के साथ बैठकर गुरु चांडाल योग का निर्माण कर रहे थे। अब मेष राशि से निकलकर आपके लग्न में आएंगे और जो चांडाल दोष है वो समाप्त होगा। राहु एक मायावी ग्रह है जो हमेशा वक्री ही चलता है और राहु के इस परिवर्तन से आपके ऊपर बहुत गहरा असर पड़ने वाला है क्योंकि लग्न में आएगा। पहले भाव में राहु के गोचर से आप अपने स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखेंगे, खासकर एलर्जी की समस्या या पेट की समस्या आपको परेशान कर सकता है। अगले डेढ़ साल तक इनसे बचें। ज़रूरत से ज़्यादा बेवजह तनाव बिल्कुल भी ना लें और आपकी जो लाइफ स्टाइल है उसको थोड़ा बदलिए। वैसे घर परिवार में भी बदलाव दिखेंगे। कोई भी मुद्दा हो, कोई भी टॉपिक हो, बिना सोचे विचारे सच का पता लगाए महत्वपूर्ण निर्णय मत लीजिएगा, वरना राहु आपको पक्का फंसाएगा, क्योंकि राहु यहाँ पर भ्रम भी दे रहा है, तो भ्रम में नहीं आना है। इस समय अपने दोस्तों के, जैसे आपके बहुत दोस्त हैं लेकिन उनका साथ नहीं मिलेगा, लोग बेवजह धोखा देंगे या फिर ऐन वक्त पर कोई भी कार्य नहीं आएगा। कुछ कानूनी मामले जो आपको परेशान कर सकते हैं तो उन चीज़ों में ना ही जाएं तो ज़्यादा अच्छा है। खुश रहें, शांत रहें। दिन की शुरुआत योगा एक्सरसाइज से करें तो अच्छा है। वैसे मई 2024 के बाद धन प्राप्ति के प्रबल संभावना बढ़ेगी, लेकिन खर्च भी होंगे। मई 2024 के बाद यात्रा वगैरह भी करनी पड़ सकती है, तो यात्रा खूब होंगी, इसके लिए आपको तैयार रहना है। हालांकि कुछ अच्छा लाभ भी होगा क्योंकि राहु कुछ अच्छा प्रभाव भी डालेगा, क्योंकि करियर के मामलों में उत्तम है पर स्वास्थ्य के मामलों में थोड़ा सा गड़बड़ है। अब यहाँ पर राहु के इस परिवर्तन से रोजगार में खासकर जॉब करते हैं तो पदोन्नति के योग बनेंगे। जो व्यापारी भाई हैं नई डील भी फाइनल हो सकते हैं, पर बिना सोचे विचारे आगे ना बढ़ें। खासकर जो विद्यार्थी हैं जो प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, लाभकारी वक्त है। अगर आप जॉब के लिए एग्जाम वगैरह दे रहे हैं तो उसकी प्राप्ति की भी प्रबल संभावना है। और जो इस परिवर्तन से, राहु केतु के परिवर्तन से जीवन की परेशानियां बहुत हद तक समाप्त होगी। तो राहु आपके लग्न में है और केतु सातवें भाव में रहेगा, तो जीवन में सभी क्षेत्रों में उतार चढ़ाव आपको अगले डेढ़ साल तक मिलते रहेंगे। दूसरी तरफ आपके ऊपर साढ़े साती भी चल रही है। हालांकि रिश्तों के मामलों में एक बेहतर अनुभव देकर जाएगा ये वक्त, और आप उपाय करते रहिएगा। उपाय करने से बहुत हद तक राहत मिलेगी।
और ग्रहों के इस गोचर के प्रभाव से आप खुद को भी समझने का प्रयास करेंगे तो उत्तम है। वैसे भी कभी-कभी आप खुद को फंसा हुआ या थोड़ा सा निराश महसूस कर सकते हैं। आत्मविश्वास तो बना है, सोचने का तरीका में थोड़ा सा बदलाव करें। हालांकि राहु की दृष्टि आपके पंचम भाव पर, सप्तम भाव पर और नवम भाव पर है और राहु के इस गोचर से जो आर्थिक तंगी थी बहुत हद तक समाप्त होगी। समाज में सम्मान भी बढ़ेगा, ये पॉजिटिव रिजल्ट है। और इस समय आपको यात्राओं से लाभ होगा, यात्राओं से मान प्रसिद्धि भी मिलेगी, लेकिन यात्रा भी खूब होगा। भाई मित्रों से बहुत हद तक आपको सपोर्ट प्राप्त होगा, खासकर धन के मामलों में। लेकिन इस समय किसी को धन उधार देने से बचना है। अगर आप अविवाहित हैं, विवाह होने के योग बनेंगे। अच्छे लोगों का, कुछ अच्छे लोगों का, साधु संतों का साथ मिलेगा। जीवन साथी के साथ कहीं यात्रा वगैरह पर जा सकते हैं। हालांकि दाम्पत्य जीवन इस पीरियड में बेहतर रहेगा। तो कुछ मामलों में नकारात्मक है, कुछ मामलों में सकारात्मक है, ध्यान रखिए।